बोचपुरी गाने को नमबर वन ट्रेंड पर लाकर ही माने पवन सिंग जी हाँ पवन सिंग का गाना नमबर वन ट्रेंड पर चल रहा है आप हमारे स्क्रिंशोट में ये देख सकते हैं कि नमबर वन ट्रेंड पर चल रहा है गाना सबी ने congratulate किया है अच्छा खासा record बन चुका है मैसे भूचपुरी के लिए ये बहुत बड़ी बात है कि एक साथ दो गाने trending में चल रहे है एक number one की position पे एक number three की position पे त्री परखे सारी लाल यादों का जैजै शिप्शंकर कुछ देर पहले ही था और अभी दस्तक दी है हाल ही में कुछ ही मिंटों पहले ही दस्तक दी है पवन सिंग के गाने ने number one trend पर direct number one trend पर गया है आपको बता दें कि बहुत बड़ी बात है पवन सिंग के से जुड़े जितने लोग है इस टीम के लिए भी साथ ही साथ भोजपुरी के लिए गर्व की बात है बहुत दिनों बाद YouTube के direct trending में आया है कोई भी भोजपुरी का गाना बड़े लंबे अंतराल बाद वैसे पवन सिंग दस्तक ऐसे ही देते है शेरों की दाहाड ऐसे ही होती है direct number one trend में trend कर रहा है song और तो और पवन के जितने भी fan है सभी उनके लिए तो आज दिवाली मनेगी भाई जी हाँ दिवाली इसलिए क्योंकि काफी लंबे अंतराल बाद पवन का कोई song number one trend पर आया है आपको बता दे direct number one trend पर पुदीना भी song नहीं आया था उसने भी time लिया था लेकिन भाई पवन सिंग का इस song ने तो सभी की नीदे उड़ा दी है क्या बॉलिवूड, क्या साउथ इंडस्ट्री सभी इस गाले को देख रहे होंगे सभी जानते हैं यूट्यूब के trend में जो भी आता है पूरा इंडिया उसे देखता है तो क्या कहेंगे पवन के तो भोजकुरी जगत की होटर वसाले दार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब कुलना बिल्कुल न भूलिए